हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel lucky disposal में। आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही आसान तरीके से श्री राम नवमी पर्व का ग्रुप पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आप लोग देखते रहिए ताकि आप लोग भी इस प्रकार से श्री राम नवमी पर्व का ग्रुप पोस्टर बना सको। दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए जो भी PNG PLP material use हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन उसमें एक पासवर्ड लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को 3 स्टेप में मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग देखते रहिए ताकि आप लोग को पासवर्ड मिल जाए और आप लोग फाइल को डाउनलोड करके सेव कर सको। दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए Pixellab application की ज़रूरत पड़ती है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए Pixellab application को ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को हम लोग डिलीट कर देंगे। उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में ऊपर की साइड पे 3 डॉट के निशान पे क्लिक करेंगे, यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी में क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग अपना बैकग्राउंड सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा बैकग्राउंड रहेगा। अब इस बैकग्राउंड में हम लोग एक एक PNG को सेट करके अपना पोस्टर तैयार करेंगे। तो इसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से PNG select करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। फिर यहाँ पे बीच वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे और स्क्रॉल करके नीचे रिलेटिव साइज़ पे क्लिक करेंगे और इसका रिलेटिव साइज़ बढ़ा के 100 कर देंगे, जिससे PNG सही जगह पे सेट हो जाए। उसके बाद वापस प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से एक और PNG select करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे, इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के 100 कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग अपना ग्रुप फ़ोटो ऐड करेंगे। तो मैंने अपना ग्रुप फ़ोटो ऑलरेडी सेव करके रखा हुआ है, उसे सिलेक्ट कर लेंगे, प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से ग्रुप फ़ोटो सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे, इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के 100 कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। दोस्तों अगर आप लोग को इस प्रकार से ग्रुप फ़ोटो ऐड करना है तो प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना रहेगा, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे, यहाँ से फ़ोटो PNG select करेंगे, यहाँ से आप लोग को जितना भी चाहिए उतना क्रॉप करके सिलेक्ट कर लेने का। फिर यहाँ से साइड चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देना रहेगा। अब दोस्तों अब इस फोटो पे हमको बॉर्डर लगाना है, तो इसके लिए यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके स्टॉक पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। फिर हमको स्टॉक में जो भी कलर चाहिए वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। हम ब्लैक कलर सिलेक्ट कर ले रहे हैं या फिर दूसरा कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हो आप लोग। फिर यहाँ पे स्टॉक थोड़ा, फिर ओके कर देना रहेगा। तो दोस्तों देख सकते हो इस प्रकार से आप लोग अपना फ़ोटो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा शेडो हम लोग सेट करेंगे जिससे वो सही से दिखे। तो इसके लिए शेडो वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको भी इनेबल कर देंगे। यहाँ से इसका ब्लूअर कम कर देंगे और यहाँ पे ऑफेस थोड़ा बढ़ा देंगे जिससे सही जगह पे दिखे। फिर ओके कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग बाकी का फ़ोटो PNG भी चेंज करके अपना ग्रुप पोस्टर बना सकते हो। इस प्रकार से दोस्तों आप लोग बाकी का फ़ोटो PNG भी सेट कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग अपने गांव का पता लिखेंगे। तो मैंने अपने गांव का पता ऑलरेडी सेव करके रखा हुआ है, उसे सिलेक्ट कर लेंगे। प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे। यहाँ से एड्रेस सिलेक्ट करेंगे, यहाँ ओके कर देंगे। इसका रिलेटिव साइज़ भी बढ़ा के 100 कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग को अपना एड्रेस लिखना है तो प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना रहेगा। टेक्स्ट पे क्लिक करके ये ए वाले आइकॉन पे क्लिक करके, पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करके आप लोग अपने गांव का एड्रेस डाल सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ गोरखपुर।
उसके बाद यहाँ डन कर देना, फिर यहाँ पे ओके करना रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग अपना गांव का एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हो। फिर यहाँ पे स्क्रॉल करके इसका साइज़ बड़ा कर सकते हो। डबल टी पे क्लिक करके यहाँ पे कलर वाले आइकॉन पे क्लिक करके कलर चेंज कर सकते हो। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है। तो उस प्रकार से आप लोग यहाँ पे अपना एड्रेस डाल सकते हो। दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर तैयार हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप लोग को इस पोस्टर में कलर चेंज करना है तो वो भी आप लोग चेंज कर सकते हो। इसके लिए यहाँ पे लास्ट में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करना रहेगा और नीचे यू पे क्लिक करना रहेगा और यहाँ से इसको प्लस माइनस करके आप लोग कलर चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है। तो आप लोग को जो भी कलर पसंद है वो आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। अब दोस्तों इस पोस्टर को हम लोग गैलरी में कैसे सेव करें, इसके लिए यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना रहेगा। इमेज फॉर्मेट में PNG select करेंगे, क्वालिटी डायमेंशन में अल्ट्रा सिलेक्ट करेंगे और सेव टू गैलरी कर देंगे। दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग को अगर किसी और फेस्टिवल का पोस्टर बनवाना है या दुकान शॉप का बैनर बनवाना है तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा जिससे आप लोग मोबाइल से ही बना सको। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।